किसान भाइयों, गेहूं में बालियां निकलना शुरू हो चुकी है और बालियां निकलते समय कुछ ऐसे खाद है जिनका किसान भाइयों को प्रयोग करना चाहिए, जिससे गेहूं की बालियां लंबी मोटी बनती है, दाने ठोस वजनदार बनते हैं, गेहूं का उत्पादन बढ़िया निकलता है। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिए। वीडियो पसंद आता हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अन्य किसान भाइयों तक भी शेयर कीजिए। किसान भाइयों, गेहूं में बालियां निकलते समय किसी भी प्रकार से कोई भी टॉनिक का स्प्रे आपको नहीं करना है और कोई भी दानेदार खाद या ग्रोथ प्रमोटर भी नहीं देना है। बहुत से किसान भाई यूरिया देते हैं, कुछ किसान भाई ग्रोथ प्रमोटर का प्रयोग करते हैं, लेकिन बालियां निकलते समय पौधे को ग्रोथ की कोई आवश्यकता नहीं होती है। इस समय पर फसल में ज़्यादा खर्चा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। वैसे तो गेहूं में किसी भी खाद की आवश्यकता नहीं होती है, अगर आप सही समय पर सिंचाई प्रबंधन करते हैं तो इससे ही गेहूं की बालियां लंबी बन जाती है, दाने वजनदार बनते हैं। किसान भाइयों, स्प्रे के द्वारा दो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, उनका प्रयोग आप कर सकते हैं। पहली चीज़ है बोरोन। बोरोन एक सूक्ष्म पोषक तत्व है। बोरोन के कारण गेहूं के दानों में चमक पैदा होती है, दाना मोटा और वजनदार बनता है। किसान भाइयों, गेहूं की फसल में बोरोन का प्रयोग करने से गेहूं के दानों में वजन बनता है, दानों में चमक पैदा होती है। इसी के साथ दूसरी चीज़ आप ले सकते हैं एन पी के जीरो जीरो पचास, जिसमें पचास प्रतिशत पोटेशियम पाया जाता है, जो एक प्रकार से दाना बढ़ाव में मदद करता है, दानों का आकार बढ़ाता है, बालियों की लंबाई को बढ़ाता है। फसल का आखिरी समय होता है, इसलिए आप अगर स्प्रे के माध्यम से कोई भी खाद देंगे तो उसका रिजल्ट आपको तुरंत मिलना शुरू हो जाएगा। इसलिए गेहूं में जब बालियां निकल जाती है, दाने भरने शुरू होते हैं, उस समय पर आप इन दो चीज़ों का प्रयोग कर सकते हैं, जिनके प्रयोग से गेहूं की बालियों की लंबाई बढ़ती है, दानों की संख्या बढ़ती है, दाना चमकदार वजनदार बनता है, जिससे गेहूं की पैदावार अच्छी होती है। एक एकड़ में 100 ग्राम के आसपास आपको बोरोन लेना है, एक के जी के आसपास एन पी के जीरो जीरो पचास लेना है। 150 से 170 लीटर पानी में घोल तैयार कर एक एकड़ में स्प्रे करना है। पानी की मात्रा थोड़ी ज़्यादा लेनी है ताकि फसल में अच्छे से स्प्रे हो जाए और कोई भी ज़्यादा नुकसान ना हो। अगर इन दो चीज़ों का प्रयोग आप करते हैं तो इससे गेहूं की बालियां लंबी भी बनती है, गेहूं का उत्पादन बढ़िया निकलता है, साथ ही खर्चा मात्र ढाई सौ तीन सौ रुपये के आसपास का आता है, जिससे लगभग सभी किसान भाई इनका प्रयोग कर सकते हैं। वैसे किसान भाइयों, बोरोन का प्रयोग तो किसान भाई गबोट अवस्था या बालियां निकलते समय ही कर लेते हैं। आप जब एन पी के जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे करते हैं तो उस समय पर बोरोन का स्प्रे कर सकते हैं, बाद में बोरोन की आवश्यकता नहीं होती है। किसान भाइयों, अगर फसल कमज़ोर है और उतनी ज़्यादा बालियां भी नहीं आ रही है, उतनी ज़्यादा लंबी नहीं हो रही है, तो इन दो चीज़ों का प्रयोग कर सकते हैं, जिससे गेहूं के उत्पादन को बढ़ाया जा सकता है। कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए कि आप गेहूं में किन किन चीज़ों का प्रयोग करते हैं। इस वीडियो को अन्य किसान भाइयों तक भी शेयर करें। जल्द आपसे मिलेंगे नए वीडियो में। धन्यवाद।